Next question is question number C of addition 27.076 plus 0.55 plus 0.004 additions में हम क्या करते हैं सबसे पहले हम क्या करेंगे इसको like decimal बनाएंगे तो like decimal बनाने के लिए हम क्या करेंगे after decimal हम चेक करेंगे कि कितनी digit है यहां पर after decimal 1, 2, 3 digit है after decimal 2 digit है और after decimal 1, 2, 3, 3 digit है तो decimal के पाद maximum कितनी digit आ रही है 3 digit आ रही है तो सभी को हम क्या करेंगे 3 digit बनाएंगे So right here 27.076 plus 0.55 55 आपकी 2 digit है इसको 3 digit बनाने के लिए हमने एक और 0 लगा दी तो यह कितनी बनेगे 3 digit Next is 0.004 यह आपके पास पहले से ही 3 digit है तो इसे आप ऐसे ही लिखेंगे अब आपने क्या करना है कि इसको आपने सभी numbers को आपने लिखना है 550 जब आपने इन numbers को आपस में लिखना है तो यह आपने ध्यान देना कि डेसिमल के नीचे ही आपका क्या आएगा डेसिमल आपने जीरो यहां से नहीं स्टार्ट करना है भी जीरो यहां से स्टार्ट कर दे और यहां कर आपके पास यह 7 वन्स प्लेस में है जीरो भी वन्स प्लेस में है तो डेसिमल से पहले वन्स प्लेस वन्स प्लेस में ही आएगा टैंस प्लेस टैंस प्लेस में ही आएगा 100 100 place में ही आएगा और after decimal जो है आपके पास जो आपने like बना दिया है तो वो as it is आजाएगे जैसे आपके पास यह 0 है तो decimal decimal के नीचे decimal आगया 004 004 अब आप देखें कि digit के नीचे ही सभी आपकी digit है decimal के नीचे ही आपका क्या आया decimal आया अब आपने इसको plus कर देना है तो plus करने का method सीम वैसे है जैसे आप simple questions में plus करते है 6 plus 4 that is 10 1 उपर आगया 7 5 12 और 1 13 13 का 1 उपर 5 plus 1 that is 6 और decimal आपने decimal के नीचे ही आपने insert करना है 7 plus 0 plus 0 that is 7 and 2 के नीचे कुछ नहीं है means कि आपने सिर्गी आपने 2 लिख देना है question 1 is e 25.65 plus 9.005 plus 3.7 first of all you have to make it into like decimal so like decimal after decimal first of all you have to check how many digits 1 2 1 2 3 and 1 तो maximum digit कितनी आई 3 digit आई तो आपने like बनाने के लिए सभी numbers में आपने 3 digit जो है वो बनाने है so right here 25.650 तो आपकी यह क्या बन गए 3 digit बन गए 9.005 यह पहले से ही 3 digit है 3.700 तो यह भी आपकी क्या बन गए 3 digit बन गए now add 25.650 decimal की नीचे की आपने decimal लगाना है तो decimal से पहने क्या है 9 so right here 9 9.005 next आपका क्या 3 point तो point आपका यहां बना गया तो 3 आपने यहां ही बन गया 7.00 now add this 5 plus 0 that is 5 5 plus 0 that is 5 6 and 7 13 so 13 का 1 कहां गया उपका now next is decimal so insert decimal 1 plus 5 plus 9 plus 3 so 9 plus 1 10 plus 5 15 15 आप 3 कि 3 होगे 18 18 का 1 उपका गया 2 plus 1 that is 38 so 38.355 students आप इसे रीड चो करना है after decimal तो single single digit को ही आपने रीड करना है इसे आपने रीड करना है 355 कैसे रीड करने के 38.355 that part of question 1 280.69 plus 25.2 plus 38 now in this question after decimal there is 2 digit and there is 1 digit and there is no digit now we make these number into like decimal so like decimal के लिए हम क्या करेंगे after decimal maximum 2 digit है तो सभी में हम 2 digit करेंगे so 280.69 plus 25.20 20 करके ये 2 digit बंदी plus यहाँ पर आपका 38 है तो 38 के बार हम point लगा तब 20 लगा देंगे तो यह भी आपकी क्या बन गई like decimal now as 218.69 decimal के रीचे आपने decimal ही लगाना है decimal से पहने 25 है तो यहाँ पर आपने 25 लिखना है now write here 20 plus 38.00 now add this 9 plus 0 9 6 plus 2 8 now here is decimal so write here decimal 8 plus 5 13 so 1 carry 8 plus 2 10 10 3 13 or 1 14 1 2 plus 1 that is 3 so this is your answer 5 he is